Hello friends, my name is Sheikh Bilal and you are watching Gyan Distributor channel. Video शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले। Present Simple और Present Indefinite में हमने Positive Interrogative Sentences का Part1 देखा था। अब हम Part2 देखते हैं। Present Simple का सिक्स रूल आपके सामने है, जिसमें डज एक हेल्पिंग वर्ब है और सब्जेक्ट है he, she, it and any single name, यानी कोई एक नाम। Present Simple के सिक्स रूल के हिसाब से एग्जाम्पल देखते हैं। क्या वो आम खाता है? ट्रांसलेशन है does he eat a mango. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, eat first form of verb है और मैंगो एक ऑब्जेक्ट है। चलिए अब एक्सरसाइज सिक्स के जुमले देखते हैं। फर्स्ट, क्या वो स्कूल जाता है? ट्रांसलेशन है does he go to school. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, go first form of verb है, टू स्कूल एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या वो स्कूल जाती है? ट्रांसलेशन है does she go to school. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, she subject है, go first form of verb है, टू स्कूल एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या राहुल स्कूल जाता है? ट्रांसलेशन है does Rahul go to school. Does helping verb है, राहुल सब्जेक्ट है, go first form of verb है, टू स्कूल एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या रीना स्कूल जाती है? ट्रांसलेशन है does Reena go to school. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, रीना सब्जेक्ट है, गो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, टू स्कूल एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या कुत्ता भौंकता है? ट्रांसलेशन है डज डॉग बार्क। डज एक हेल्पिंग वर्ब है, डॉग सब्जेक्ट है, bark first form of verb है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है। नेक्स्ट, क्या ये काटता है? ये हम कुत्ते की तरफ इशारा कर रहे हैं। ट्रांसलेशन है डज it bite. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, it subject है, bite first form of verb है। नेक्स्ट, क्या वो मार्केट जाता है? ट्रांसलेशन है does he go to market. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, ही सब्जेक्ट है, go first form of verb है, टू मार्केट एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या वो पानी पीती है? ट्रांसलेशन है does she drink water.
Does एक हेल्पिंग वर्ब है, she subject है, drink first form of verb है, वाटर एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या राहुल गाना गाता है? ट्रांसलेशन है does Rahul sing a song. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, राहुल सब्जेक्ट है, sing first form of verb है, अ सॉन्ग एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या परिंदा उड़ता है? ट्रांसलेशन है does bird fly. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, बर्ड सब्जेक्ट है, fly first form of verb है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं है। नेक्स्ट, क्या वो दरख्त पर बैठता है? वो हम परिंदे की तरफ इशारा कर रहे हैं। ट्रांसलेशन है does it sit upon the tree. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, it subject है, sit first form of verb है, अपॉन the tree एक ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या राहुल टीवी देखता है? ट्रांसलेशन है does Rahul watch the T V. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, राहुल सब्जेक्ट है, watch first form of verb है, the TV का ऑब्जेक्ट है। नेक्स्ट, क्या रीना कपड़े धोती है? ट्रांसलेशन है does Reena wash the clothes. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, रीना सब्जेक्ट है, wash first form of verb है, the clothes object है। नेक्स्ट, क्या राहुल क्लास में सोता है? ट्रांसलेशन है does Rahul sleep in the class. Does एक हेल्पिंग वर्ब है, राहुल सब्जेक्ट है, sleep first form of verb है, इन the class एक ऑब्जेक्ट है। अब मन में दो सवाल आते हैं, how to do practice, practice कैसे करनी है, और how to keep in practice, practice में कैसे रखना है। इन दोनों सवालों के जवाब मैंने एक सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसे ज़रूर download करके देख लें। एक्सरसाइज की पीडीएफ फाइल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसे download कर लें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें।